नमस्कार, एक बार फिर से आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की ये वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है। वो स्पेशल इसलिए क्योंकि आज मैं बात करने जा रहा हूं vastu की मदद से कैसे करें मां लक्ष्मी को प्रसन्न, या मैं यूं कह लूं कि vastu के माध्यम से आपके कर्म जो है वो किस तरह से बेटर हो ताकि मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो सके। तो सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि किन किन कारणों से आपके भवन के अंदर यानी कि आपकी जिंदगी में मां लक्ष्मी का आगमन जो है वो रुकता है या अटकता है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे वो दिशा जहां से एक व्यक्ति की जिंदगी के अंदर मां लक्ष्मी का आगमन प्रारंभ होता है। ये दिशा होती है north डायरेक्शन। north डायरेक्शन किस चीज की दिशा है? वो दिशा मां लक्ष्मी के आगमन की है। पर इसके साथ ही जुड़ती हुई एक और दिशा है जिसको हम north नॉर्थ वेस्ट कहते हैं। पहले आपके ओर क्लाइंट आकर्षित होता है, पहले आपके ओर अपॉर्चुनिटीज आकर्षित होती हैं, फिर आपके पास क्लाइंट जो है वो मां लक्ष्मी के साधन को उसके माध्यम बन करके आपके साथ जुड़ता है। तो दो डिवीजन्स, north नॉर्थ वेस्ट और north, ये दोनों डिवीजन्स इक्वली रिस्पॉन्सिबल है कि आपकी जिंदगी के अंदर मां लक्ष्मी का आगमन जो है वो हो। वास्तुशास्त्र के अनुसार ये दिशा जो है जल तत्व की है और जल तत्व की दिशा है, इसका मतलब ये जल तत्व जब भी कभी दूषित होता है तत्वास के आधार के ऊपर, तब तब आपके घर के अंदर मां लक्ष्मी का आगमन आना रुकता है। अब तत्वास के आधार पर कौन सा ऐसा तत्व है जो इसके अंदर रुकावट देता है? वो है पृथ्वी तत्व। तो जब जब भी कभी पृथ्वी तत्व का स्वरूप north नॉर्थ वेस्ट और north के अंदर आ जाता है, स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं स्टोरेज के स्वरूप में, तो आपने अगर अपने घर के अंदर, अपने भवन के अंदर north नॉर्थ वेस्ट और north डायरेक्शन के अंदर अगर आपने स्टोरेज बना रखी है तो आप समझिए कि कहीं ना कहीं आपकी जिंदगी में अपॉर्चुनिटीज आना कम हो जाती हैं। और यही इफेक्ट्स मिलते हैं सेम अगर आपके घर के अंदर north नॉर्थ वेस्ट और north डिवीजन के अंदर अगर फ्रिज भी आ जाता है। तो अगर आ जाता है तो छोटा सा उपाय आप क्या करेंगे, फ्रिज है तो उसके नीचे आप नीले रंग की ट्रे लगा दें सो that कि फ्रिज जो है वो बैलेंस्ड इफेक्ट दे करके आपकी मां लक्ष्मी के आगमन में आपके जिंदगी में रुकावट का काम बिल्कुल भी ना करे। और अगर मान लीजिए आपने वहां पे स्टोर रूम बना रखा है तो स्टोर रूम की एनर्जीज भी क्या करती है, पृथ्वी तत्व को उत्तर दिशाओं की ओर ले आती है, यानी कि जल अब क्या होता है, रुकना शुरू होता है, जिसके कारण से आपकी जिंदगी के अंदर मां लक्ष्मी का आगमन आना अटकता है और रुकावट कहीं ना कहीं देखने को मिलती है। तो स्टोरेज है तो साक्षात पहले प्रयास करें कि उस स्टोरेज को वहां से हटाएं, और अगर नहीं हटा सकते तो इतना सुनिश्चित जरूर कीजिए कि स्टोरेज को आप शफल करते रहें ताकि एनर्जीज वहां पे स्टेगनेंट ना हो। तो पहली इन दो बातों को ध्यान में रखते हुए साथ साथ में आप ये देखेंगे कि क्या इन दिशाओं के अंदर आपके कहीं टॉयलेट सीट तो नहीं।
और अगर मान लीजिए टॉयलेट सीट है तो टेम्परेरी रिजल्ट लेने के लिए आप क्या करेंगे, उसके आसपास नीले रंग की पट्टी जो है वो कर दें, सो that कि टॉयलेट के नेगेटिव इंपैक्ट जो है वो खत्म हो। और जैसे ही ये नेगेटिव इंपैक्ट खत्म होंगे तो आप देखेंगे आपकी जिंदगी में अपॉर्चुनिटीज जो है वो आना शुरू हो जाएंगी, आपकी जिंदगी में मां लक्ष्मी का आगमन जो है वो प्रारंभ हो जाएगा। अब ये वो लक्ष्मी का स्वरूप है जो क्लाइंट्स अपॉर्चुनिटीज के रूप में आपके पास आएगा। फिर इसके बाद जो इंपॉर्टेंट डिवीजन है, रिस्पॉन्सिबल है मां लक्ष्मी के आगमन की, वो बनती है जुड़ाव के साथ। और जुड़ाव की दिशा आपके घर में east डायरेक्शन है। तो जब जब भी कभी इस डायरेक्शन के अंदर या इस डिवीजन के अंदर भी इंबैलेंस आता है तो भी मां लक्ष्मी का आगमन आना जिंदगी के अंदर रुकता है। ये दिशा है जुड़ाव की। आप कुछ भी काम जिंदगी में करते हैं, जितना मर्जी आप ग्रो करना चाहते हैं, आप किसी भी फील्ड में आगे जाना चाहते हैं, जब तक लोगों के साथ संपर्क साधने में कामयाब नहीं होते तब तक आप अपनी जिंदगी में ग्रो नहीं कर सकते। तो ये दिशा सुनिश्चित करती है उन सही लोगों तक पहुंचने की जो आपकी जिंदगी में मां लक्ष्मी को ला सकते हैं। तो इस दिशा के अंदर असंतुलन कैसे आते हैं? सबसे पहले तो अगेन शिट पॉट के माध्यम से। अगर शिट पॉट है इस दिशा के अंदर तो आपको शिट पॉट के आसपास हरे रंग की पट्टी जो है वो लगानी है। टेम्परेरी रिजल्ट आपको इससे डेफिनेटली मिलेंगे। इसके साथ ही अगर हम बात करते हैं कि और क्या चीज जो है इस दिशा के अंदर असंतुलन लेकर के आती है, इस दिशा के अंदर अगर आपने क्लटर रखा हुआ है तो भी आप देखेंगे आपके जो कनेक्ट्स हैं, आपके जो रिसोर्सेज हैं वो आपके काम में नहीं आएंगे, और जिसके कारण से आपके रिसोर्सेज काम में ना आने के कारण से आप मां लक्ष्मी को अपनी ओर आकर्षित नहीं कर पाएंगे। तो क्लटर रहित रखिए, यानी कि यहां से अगर क्लटर है तो उसको बिल्कुल हटाइए। साथ ही साथ में टॉयलेट सीट अगर है तो उसको जरूर ट्रीट कीजिए। और एक बात का जरूर ध्यान रखिएगा, ये तत्व को एक तत्व जो है बहुत ज्यादा परेशान करता है, वो होता है स्पेस एलिमेंट। और स्पेस एलिमेंट का स्वरूप क्या है? श्वेत रंग। अगर इस दिशा के अंदर पूरा व्हाइट कलर भी करवा रखा है तो भी कहीं ना कहीं ऐसे चैलेंजेस जो हैं वो देखने को मिलते हैं। तो आप इन चीजों को सुनिश्चित कीजिए। और साथ ही साथ में यहां भगवान श्री सूर्य नारायण का आशीर्वाद अगर आपको मिल जाए तो आपके साथ वो वो लोग जुड़ते हैं जो आपकी जिंदगी में मां लक्ष्मी के आगमन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो उसके लिए मैं क्या रिकमेंड करता हूं, मैं भगवान श्री सूर्य नारायण का वो चित्र रिकमेंड करता हूं जिसमें भगवान श्री सूर्य नारायण सात घोड़ों को थामे हुए हैं। तो वो सात घोड़े उनकी सात ऊर्जाओं को बताते हैं। तो या तो आप एक चित्र लगा लीजिए, नहीं तो ब्रास के बने हुए सूर्य देवता भी east डायरेक्शन के अंदर लगाते हैं तो भी आपकी जिंदगी में अच्छे लोगों का जुड़ाव होना शुरू होता है, जिसके कारण से आपकी जिंदगी के अंदर मां लक्ष्मी का आगमन बना रहता है। अब ठीक इसके आगे चलते हैं दिशा। आपने अक्सर सुना होगा कि साउथ east से मां लक्ष्मी आती हैं। मैं यहां पर आपको करेक्ट करना चाहूंगा कि अगर आपके घर के अंदर east साउथ east डिवीजन के अंदर अगर शिट पॉट है तो आप कैपेबल ही नहीं होंगे, आप सक्षम ही नहीं होंगे कि आपकी जिंदगी में मां लक्ष्मी का आगमन हो।
ये दिशा आपके विचारों को जन्म देती है। आपके विचार कैसे हैं, क्या आप अपने विचारों से मां लक्ष्मी को अपने पास आकर्षित कर सकते हो, ये दिशा उसके बारे में बताती है। तो ये जो दो दिशाएं हैं, ईस्ट साउथ east और साउथ east, ये मिलकर के मां लक्ष्मी आपके पास लेकर के आती हैं। अब vastu के इग्नोरेंट लोग क्या करते हैं, इस दिशा के अंदर टॉयलेट सीट को रिकमेंड कर देते हैं। अब आप ही ये सोचिए कि अगर ये दिशा आपके थॉट प्रोसेस के साथ जुड़ी हुई है, आप सही गलत चीजों को कितने अच्छे से देख पाते हैं उसके साथ जुड़ी हुई है, और vastu के इग्नोरेंट लोग क्या करते हैं, इस दिशा के अंदर टॉयलेट सीट बनवा देते हैं, जिसके कारण से अब सोचने की शक्ति आपसे छिन जाती है। तो यदि आपके घर में इस दिशा के अंदर टॉयलेट सीट है तो उसको हरी पट्टी लगा करके उसको ब्लॉक कीजिए ताकि टेम्परेरी रिजल्ट आपको मिल पाए और मां लक्ष्मी का आगमन आपकी जिंदगी में आना शुरू हो। और इस दिशा के अंदर एक मेजर इंबैलेंस आ जाता है जब vastu के इग्नोरेंट लोग ही क्या कहते हैं, क्योंकि जल तत्व इसका पेरेंट एलिमेंट है और वो कहते हैं कि यहां नीला रंग कर दो। जैसे ही इस दिशा में नीला रंग आता है आपके सारे काम होना बंद हो जाते हैं। प्रैक्टिकली कभी इस बात को देखने का प्रयास कीजिएगा। तो यहां पर भूल करके भी नीला रंग ना कराएं, आपकी जिंदगी के अंदर पैसे का प्रवाह जो है वो रुक जाता है। और इसके बहुत ही खूबसूरत रिजल्ट लेने के लिए यहां पर मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि मां यशोदा की माखन निकालते हुए का चित्र जो है कान्हा जी के साथ, वो इस दिशा में अगर लगा हो तो आपकी लाइफ का हर डिसीजन आपके लिए फ्रूटफुल हो जाएगा। आपका हर डिसीजन माखन की तरह आपके पास आ जाएगा। जैसे भगवान श्री कृष्ण को माखन प्रिय था, वैसे ही आपके पास हर वो डिजायर्ड रिजल्ट आप अचीव कर पाओगे जो आप करना चाहते हो। अगली जो दिशा ठीक इसके साथ है वो है साउथ east डिवीजन। ये साउथ east डिवीजन जो है ना, यहां पर मां लक्ष्मी आपके पास आ गई हैं, पहुंच चुकी हैं। अब पहुंच चुकी हैं तो मां लक्ष्मी उनके पास टिकती हैं थोड़ी देर जो विष्णु जी की आराधना करते हैं, यानी कि वो अपने काम के अंदर लीन रहते हैं। और जिन जिन लोगों की इस दिशा के अंदर इंबैलेंस आता है, जो पैसा इनके पास आया भी होता है, ये कहीं ना कहीं उस पैसे को फंसा देते हैं। तो ये पैसे कब फंसते हैं? जब जब भी साउथ east जो कि अग्नि की दिशा है, यहां पर क्या हो, यहां पर अगर नीला रंग का आ जाए, काला रंग आ जाए या पानी का एक्चुअल सोर्स आ जाए, तो जब भी इन तीन चीजों में से कोई भी चीज घटित होती है, या यहां पर आईना भी अगर आ गया तो भी आप देखेंगे यहां पर आईना आने से आपकी जिंदगी में मां लक्ष्मी का आगमन जो है वो रुक जाता है। तो इस दिशा के अंदर ये सुनिश्चित कीजिए कि नीला काला रंग है तो उसको हटवा दीजिए। मैं कोई ट्रीटमेंट यहां रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि आप अगर नीला काला रंग के स्वरूप में आपके पास आया तो उसको हटा दीजिए। और अगर पानी का टैंक है तो पानी के टैंक को आप ट्रीटमेंट कराना आवश्यक है। टेम्परेरी रिजल्ट लेने के लिए आप क्या कर सकते हैं, उसके आसपास हरे रंग की पट्टी कर सकते हैं, वो आपको टेम्परेरी रिजल्ट जरूर दे देगी।
और साथ ही साथ में आपके सारे काम समय पर होते रहे, आपके पास मां लक्ष्मी समय पर आती चली जाए, इसके लिए बहुत ही खूबसूरत रेमेडी। आप इस दिशा के अंदर अगर एक घड़ी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम पे या जिस भी कंट्री से आप मुझे सुन रहे हैं उसी कंट्री के स्टैंडर्ड टाइम पे यहां पे फिक्स करते हैं अपने घर की साउथ east डायरेक्शन में, तो आपके पास हर वो मेहनत जो आप करते हैं उससे मां लक्ष्मी का आगमन जैसे होना चाहिए वो होता रहेगा। और जब ये क्रम आगे बढ़ता है तो एक दिशा और आती है जो बड़ी इक्वली रिस्पॉन्सिबल है, south west direction. South west direction के बिना मां लक्ष्मी नहीं आती, क्योंकि साउथ वेस्ट आपकी दक्षता की दिशा है और दक्षता पर ही लोग जो है वो पैसा खर्च करना पसंद करते हैं। अगर आप अपने काम में निपुण नहीं है तो आपकी जिंदगी में पैसा भी नहीं आएगा। और अगर इस दिशा के अंदर शिटपॉट आ जाता है तो आप समझिए कि आपको किसी काम में निपुण होने में भी बहुत ज्यादा चैलेंजेस जो है वो आते हैं और जिंदगी के अंदर आप कुछ ना कुछ चैलेंजेस को फेस करते चले जाते हो, ये चैलेंज नजर में आएगा। तो अगर शिटपॉट है तो उसके आसपास पीले रंग की पट्टी टेम्परेरी रिजल्ट जरूर देगी। ये जितने भी मैंने टॉयलेट के ट्रीटमेंट आपको कलर पट्टियों से बताए हैं ये टेम्परेरी रिजल्ट के लिए अच्छे हैं। परमानेंट सोल्यूशन के लिए इसके अंदर डिफरेंट कॉम्बिनेशन ऑफ मेटल को स्पेस सर्जरी टेक्निक के माध्यम से इंसर्ट किया जाता है ताकि परमानेंटली इसका सोल्यूशन जो है वो किया जा सके। अब साथ ही साथ में अगर आप देखते हैं कि इस दिशा के अंदर, क्योंकि ये दक्षता की दिशा है और एक व्यक्ति की जिंदगी में स्थिरता को भी जोड़ती है, तो आप यहां पर चेक करेंगे कि आपके घर के अंदर अगर इस दिशा का फ्लोर लेवल भी कम है तो भी आपको इसके नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलते हैं। तो इसका उपाय क्या है? बहुत ही सरल उपाय। यहां पर आप हिमालय पर्वत का अगर चित्र गोल्डन फ्रेम में लगा देते हैं तो भी आप देखेंगे आपके साउथ वेस्ट के बेस्ट रिजल्ट आने शुरू होंगे। एंड कंक्लूड करते हुए ये सब कुछ जब एक व्यक्ति कर्म कर रहा है तो एक इच्छा मन में लिए हुए करता है। उस इच्छा की पूर्ति की जो दिशा है वो है वेस्ट डायरेक्शन। वेस्ट डायरेक्शन में जब भी कभी इंबैलेंस आता है, आपने कोई भी काम किया रिवॉर्ड तो मिल जाएगा, पर वो रिवॉर्ड क्या आपकी मनपसंद था, जितना आप चाहते थे क्या उतना मिलेगा? ऐसा संभव नहीं है। तो इस दिशा के अंदर आया हुआ असंतुलन क्या करता है, आपकी जिंदगी में पैसे को आने से रोकता है। तो चेक कीजिए कि क्या कहीं इस दिशा के अंदर आपकी किचन तो नहीं आ रही। अगर किचन आ रही है तो इमीडिएटली उसको पीला पत्थर लगा करके उसको बैलेंस कीजिए, और अगर यहाँ पे शिट पॉट आ रही है तो शिट पॉट के आसपास सफेद रंग की पट्टी लगा करके उसको बैलेंस कीजिए। और साथ ही साथ में यहाँ पर कल्प वृक्ष यानी कि कल्पनाओं का वृक्ष लेकर के आप अपनी विशेष लिख करके यहाँ पे उस वृक्ष पर लगाना शुरू करेंगे तो आपकी जिंदगी में मां लक्ष्मी का आगमन जरूर हो जाता है। साथ ही साथ में इसको सुनिश्चित कीजिए कि आपके घर में लॉकर्स जो हैं वो बिल्कुल साफ सुथरे रहें, उसके अंदर कोई भी टूटा हुआ लॉकर ना हो या पर्स या वॉलेट्स फटे हुए ना हो, और अपने लॉकर को प्लेस कीजिए अपने घर की वेस्ट साउथ वेस्ट डायरेक्शन में। जब भी लॉकर का मुंह खुले तो फेस टूवर्ड north डायरेक्शन हो, इस चीज को फिक्स कीजिए।
बस ये इतनी बातों को अगर आप सुनिश्चित कर लेंगे तो आप देखेंगे आपकी जिंदगी के अंदर मां लक्ष्मी का आगमन आना शुरू हो गया है। और अब इससे पहले जितनी भी आपको तकलीफें, परेशानियां आ रही थी फाइनेंशियल एस्पेक्ट को लेकर के, वो आनी ठीक हो गई है। तो आशा है, उम्मीद है इस वीडियो से आपको भरपूर लाभ होगा। ईश्वर से, परमपिता परमात्मा से यह प्रार्थना है कि आपके सबके खजाने जो हैं भरे रहे और आपका जीवन यूं ही खुशियों के साथ महकता रहे। अगली वीडियो में नए एक टॉपिक के साथ मिलूंगा और आप जिस टॉपिक पर मुझसे सुनना चाहते हैं कि इस टॉपिक के बारे में आप बात कीजिए सारथी जी, तो अपने कमेंट्स जो है वो जरूर लिखिए ताकि मैं आने वाले वीडियोस उसी टॉपिक को लेकर के बना सकूं। Trinity Vastu world beyond Vastu group है हमारा फेसबुक के ऊपर, जहां पर अगर आप जुड़ते हैं तो वहां लाइव सेशन में आप लोगों के लाइव क्वेश्चन आंसर का आंसर जो है वो देता हूं। तो जल्दी से मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए आज्ञा चाहता हूं। धन्यवाद।